ये सिर्फ एक वीडियो नहीं है, ये है एक मैसेज, एक टीचर की तरफ से नहीं, एक बड़े भाई की तरफ से, और इसको आप लोगों को ध्यान से देखना है। मुझे समझ नहीं आ रहा है कि बच्चों को इतना परेशान क्यों करा जा रहा है। कोई भी आलतू फालतू बंदा आता है और एक अपनी वीडियो बना देता है कि हाँ भाई तुम दिन के आधे घंटे पढ़ लो, दो घंटे पढ़ लो, तीन घंटे पढ़ लो, 90% मार्क्स आ जाएंगे। इट इज नॉट आ हलवा जो प्रसादों में बट रहा है कि आइए 90% मार्क्स ले जाइए। मुश्किल होता है 90% मार्क्स लेकर के आना। और अब मैं तुम लोगों को रियलिटी दिखाऊंगा और रियलिटी होगी थोड़ी हार्श, ठीक है। सो इस वीडियो को पूरा एंड तक देखना होगा। ये हर एक बच्चे के लिए है, जिस बच्चे ने अभी तक पढ़ाई नहीं करी है, जिस बच्चे ने पढ़ाई कर ली है, या जो अभी मतलब बीच मझधार में है कि आधा पढ़ा है आधा नहीं पढ़ा है। सो हर एक स्टूडेंट के लिए एक इंपॉर्टेंट मैसेज है और एक इंपॉर्टेंट प्लान है कि किस तरीके से अपने आप को यहां से संभालना है। इस वीडियो मैसेज के अंदर मुझे तुम लोगों को एक रियलिटी दिखानी है और रियलिटी दिखाने के लिए हमको उन बच्चों के बीच में जाना पड़ेगा जिनसे तुम रिलेट कर सकते हो। सो एक वीडियो देखेंगे एंड उसके बाद हम अपनी स्ट्रैटेजी के ऊपर काम करेंगे।
चल भाई आजा, तेरे को कोल्ड कॉफी पिलाता हूँ। तो यहाँ की कोल्ड कॉफी ना बहुत बढ़िया है, आजा पी के देख।
ठीक है, श्योर पीते हैं।
चल भैया दो कोल्ड कॉफी प्लीज।
तुझे पता है दिसंबर से प्री बोर्ड स्टार्ट है?
हैं?
हाँ।
अभी खत्म नहीं हुए थे हमारे एग्जाम?
भाई टाइम हो गया भाई, दो महीने हो चुके हैं एग्जाम हुए।
अभी तो खत्म हुए थे पाँच दिन पहले भाई।
तूने तूने कुछ प्रिपेयर तूने कुछ प्रिपेयर करा है?
नहीं भाई तू बता, तूने कितना कर लिया?
मेरा लगभग तो हो ही गया है, मतलब सिक्सटी परसेंट हो गया होगा।
सिक्सटी परसेंट?
हाँ।
सही है भाई, मेरे को तो अभी स्टार्ट करना है यार।
तुझे और मेहनत करने की ज़रूरत है।
हाँ भाई करनी पड़ेगी। भैया इसमें थोड़ा जहर भी डाल दो हो सके तो।
तो वीडियो में तुम लोगों ने देख लिया होगा कि भाई क्या-क्या सिचुएशन है, किस-किस तरीके के बच्चे हैं, और मुझे लगता है कि तुम लोग इससे ज्यादा रिलेट कर पाओगे, ठीक है, और हर तरीके के बच्चे इससे रिलेट कर पाएंगे। ऐसा नहीं होगा कि हाँ भाई सिर्फ कुछ स्पेसिफिक स्टूडेंट्स के लिए स्ट्रैटेजी बता दी है भैया ने, ऐसा कुछ भी नहीं है। ओके, 80% ऑफ स्टूडेंट्स जो है इन्हीं तीन कैटेगरी में फॉल करते हैं। बाकी के जो 20% होंगे वो कुछ हमारे एक्सेप्शन होंगे, कुछ उनके साथ प्रॉब्लम्स होंगी एंड वो सारी चीजें। बट 80% भी मैं कम कह रहा हूँ, आई गेस 90% और 95% के आसपास जो स्टूडेंट्स हैं दे आर इन थ्री कैटेगरीज। तो सबके लिए हम लोग एक प्लान देखेंगे, किसको कौन सा प्लान फॉलो करना है, उस हिसाब से सारी चीजें चलेंगी। ठीक है, सबसे पहली बात तो प्लान अपना है क्या, अपने पास अभी यहां से टाइम लेकर के कितना टाइम बचा है। देखा जाए तो अपने पास अभी क्या है, November है, ठीक है, दिसंबर है एंड उसके बाद जनवरी है। फरवरी को भी मैं काउंट नहीं कर रहा, उसका एक रीजन है। ठीक है, अभी मैं तीन महीने काउंट कर रहा हूं, November, दिसंबर, जनवरी। अब इसमें क्या कहते हैं, अपने टोटल 90 डेज मान लेते हैं, अगर 30 डेज में मानेंगे अपन तो इसमें से भी मैं क्या कहते हैं 10 दिन निकाल देता हूं। हो सकता है 10 दिन आप लोगों के इधर उधर चले जाएं, संडे वनडे में चले जाएं, वो जो भी हो जाए, 10 दिन निकाल देते हैं, बचे अपने पास 80 डेज। 80 डेज का जो प्लान है आप लोगों के सामने होगा। बाकी उसके बाद फरवरी में क्या करना है वो मैं बता दूंगा। पिछले जो बीता हुआ टाइम है उसमें तुम लोगों ने उसको वेस्ट करा, मतलब जो पढ़ाई करी या जो भी करा, मुझे उससे मतलब नहीं है। मुझे अब उस चीज से मतलब है कि जो आने वाला टाइम है उसको किस तरीके से यूज कर रहे हो। ओके, सबसे पहले स्टेप बाय स्टेप हर एक तरीके के स्टूडेंट्स के लिए हम लोग यहाँ पे बात करने वाले हैं। वो हैं जो हमारे सबसे पहले बेफिक्र है, जिनको अभी तक कुछ पता ही नहीं था कि पढ़ना क्या है क्या नहीं पढ़ना। आ, कठोर सत्य है ये, अगर तुम लोग टाइम ज्यादा नहीं दोगे, अगर ये सोचोगे कि दिन का आधा घंटा पढ़ लूं, एक घंटा पढ़ लूं और मेरे 80% आ जाए, 90% आ जाए, नहीं आएंगे। ये मैं लिख करके देता हूं अगर तुमने अभी तक पढ़ाई नहीं करी है तो। ठीक है, पिछले 6-7 सालों से हम पढ़ा रहे हैं, हमें भी पता है कि किस, किस बच्चे के कितने मार्क्स आते हैं, कैसे आते हैं, कैसे नहीं आते हैं। सो, सबसे पहले जिसने अभी तक कुछ भी नहीं पढ़ा है, बिल्कुल जीरो, जो जीरो से स्टार्ट कर रहा है। मैंने एक, जैसे कि आपको कहा हमारे पास 80 दिन है, मैंने एक एवरेज निकाला था। हमारे जो साइंस की अगर बात करें तो उसके अंदर अब की बारी सारा सिलेबस ही आ रहा है, तो टोटल 12 चैप्टर्स मान लेते हैं अगर अपने हम, ठीक है, 12 चैप्टर्स मान लेते हैं। नाइन्थ क्लास के बच्चों के लिए क्या कहते हैं, हो सकता है हाफ ईयरली हो, जो भी सारी चीजें हो, बट अभी आई एम थोड़ा focusing on 10th class. So 12 chapters हमारे साइंस के अंदर, 11 के आसपास हैं, बट मैं 12 मान रहा हूं एवरेज। साइंस का भी मान रहा हूं, Maths का भी मान रहा हूं, ठीक है, और Social Science का भी मान रहा हूं मैं। हालांकि ऑल सारे सब्जेक्ट्स की आप लोगों को स्ट्रैटेजी पता लगी गई होगी, मैं बस ये तुमको बता रहा हूं कि टाइम कैसे डिवाइड करना है। English और हिंदी को मैं काउंट नहीं करता, ठीक है, उसमें 10-10 घंटे में सिलेबस कंप्लीट हो जाएगा, सिर्फ थ्योरी पार्ट होता है, उसको कहानी की तरह पढ़ना होता है, उसको, उसको मैं काउंट नहीं करता। सो, अगर हम देखेंगे हमारे पास 80 दिन है, जिन्होंने अभी तक कुछ भी नहीं पढ़ा है, तुम लोगों को दिन में देने पड़ेंगे कितने घंटे, 4 घंटे। मैं ये नहीं कह रहा कि भाई 4 घंटे एक साथ दो, और ये अपार्ट है फ्रॉम स्कूल। स्कूल तो तुम जा रहे होगे, हो सकता है कुछ बच्चे नहीं भी जा रहे होंगे, बट स्कूल के अलावा 4 घंटे तुम लोगों को देने पड़ेंगे, ठीक है।
साइंस के कुछ चैप्टर इतने बड़े हैं कि अगर तुम उनको आधे आधे घंटे या एक एक घंटे रोज दोगे ना तो भी एक हफ्ते में खत्म नहीं होंगे। इसलिए मैंने पहले ही बोल दिया था कि कोई भी आकर के स्ट्रैटेजी बनाया जा रहा है और बोला जा रहा है कि एक घंटे पढ़ लो, दिन में एक सब्जेक्ट काम हो जाएगा, नहीं होगा काम। बहुत सारा सिलेबस है, सत्य बात यह है। चार घंटे तुम लोग पढ़ोगे तो जाके एक चैप्टर तुम्हारा कवर होगा, ठीक है। इसमें भी अभी थोड़ा पोर्शन रह जाएगा। एक दिन के चार घंटे, अब तुम्हें एक साथ एक घंटा पढ़ या तुम्हें एक साथ चारों घंटे पढ़ने पॉसिबल नहीं होगा पहली बारी में। तुम्हें दो घंटे पढ़ने हैं, तुम्हें हाफ एन आवर करके या सॉरी डेढ़ डेढ़ घंटा करके पढ़ना है, डेढ़ डेढ़ घंटा और एक घंटा, ये तुम डिसाइड कर लो कि सुबह एक घंटा पढ़ लिए उठ करके, शाम को कर लिए, क्योंकि मेरे को तुम लोगों का शेड्यूल नहीं पता। कुछ बच्चों का स्कूल सुबह हो सकता है, कुछ का शाम को हो सकता है। तुम लोगों को बस चार घंटे देने हैं ये उन बच्चों के जिन्होंने कुछ भी नहीं पढ़ा है। चार घंटे तुम एक दिन दोगे, ठीक है, चार घंटे तुम दूसरे दिन दोगे। टोटल मैंने जो टाइम निकाला है एक चैप्टर को, बारह चैप्टर है अपने पास, एक चैप्टर को अगर आप लोग, सिंपल सी बात है, अगर आपके पास अस्सी दिन है, आप चार घंटे एक दिन में देते हैं तो आपके तीन सौ बीस घंटे बनते हैं, ठीक है, तीन सौ बीस घंटे। अभी तो इसके अंदर मैंने दस दिन घटा रखे हैं तो टाइम मैंने कमी कर रखा है, और भी बैंडविड्थ है आपके पास। तीन सौ बीस घंटे में से मैंने क्या कहते हैं, मान लो बीस घंटे अपने निकाल के English और आ, हिंदी को दे दिए, बचे मेरे पास तीन सौ घंटे। इस तीन सौ घंटे का यूज मैं करूंगा, ठीक है। इस तीन सौ आवर्स जो है ये वो होता है ना कि जो चक दे इंडिया में जो डायलॉग था, ये सत्तर घंटे तुम्हारी, सत्तर मिनट सॉरी, जिंदगी बदल देंगे, तो ये तीन सौ घंटे जो है तुम्हारी जिंदगी बदल देंगे। तुम लोगों को एक चैप्टर को देना है कितना टोटल, टोटल टाइम देना है eight hours, eight hours per chapter, ठीक है। अब आप बोलोगे भैया ऐसे थोड़ी ना होता है, होता है, बिल्कुल हो सकता है, एट आवर्स पर चैप्टर, ठीक है। क्योंकि अगर तुम आठ घंटे देते हो बारह चैप्टर को तो तुम्हारे नाइंटी सिक्स आवर्स होते हैं, नाइंटी सिक्स आवर्स होते हैं। हो सकता है किसी सब्जेक्ट के अंदर बारह की जगह मतलब पंद्रह हो, तेरह हो, दस हो, यार वो एडजस्ट हो जाएगा, है ना। तुम लोगों को एक चैप्टर को देना है आठ घंटे टोटल, जिसने कुछ भी नहीं पढ़ा है। ये मैं उनके लिए नहीं कह रहा हूं जो पढ़ के बैठे हैं, वो कहेंगे भैया हम आठ घंटे देके क्या करें, हमने तो पढ़ लिया है ना, हमें नहीं देना इतना टाइम। मैं वो बोल भी नहीं रहा मत दो भाई, तुम लोग, तुम्हारा अलग प्लान है, है मेरे पास उसके लिए काम। तो आठ घंटे देने हैं, जहां पे आप लोग चार पांच घंटे जो भी आप लोगों को लगेंगे वीडियोस वगैरह देख करके जो भी करके चैप्टर पूरा खत्म करना है। इस आठ घंटे में आप लोगों को पूरा का पूरा चैप्टर फिनिश करना है। अगर आप छह घंटे में कवर कर रहे हैं बहुत अच्छी बात है, बहुत ही बढ़िया बात है। यहां पे आठ घंटे के अंदर चैप्टर और एनसीईआरटी प्लस एनसीईआरटी, और भगवान ने थोड़ी हिम्मत दे रखी होगी तो एनसीईआरटी एग्जाम्पलर भी आराम से हो जाएंगे अगर वीडियोस देख लोगे बढ़िया तरीके से या जिस तरीके से पढ़ोगे, ठीक है। एनसीईआरटी की रीडिंग करके पढ़ोगे, जो भी करोगे, कोई वीडियोस देखोगे, मेरी वीडियोस देखोगे, किसी और की देखोगे, जिसकी देखनी है देखो, बट आठ घंटे is enough for a single chapter. Life process का वन शॉट भी जो बनता है ना, जो मैंने बनाया था, ठीक है, वो हार्डली पांच घंटे का बनेगा, उसके बाद भी तीन घंटे बचते हैं। और मैं ये सब कुछ एक दिन में करने के लिए नहीं कह रहा, तुमको मैंने बोला चार घंटे एक दिन में पढ़ना है, यानी कि दो दिन में तुम्हारा एक चैप्टर फिनिश हो जाएगा।
ठीक है। और मैंने यहाँ पे सिर्फ साइंस को भी नहीं बताया, सिर्फ, सिर्फ अकेले साइंस की बात भी नहीं कर रहा, मैंने कहा तुम्हारे बारह बारह बारह, ठीक है, अगर एक सब्जेक्ट के बारह चैप्टर हैं तो मैंने साइंस, मैथ्स, एसएसटी, ठीक है, तीन सौ घंटे मैंने इन तीनों के लिए निकाल के रखे हैं यहाँ पे। तो तुम लोग तीन सौ घंटे में, सौ घंटे में एक चैप्टर फिनिश कर दोगे, फिर सौ घंटे में मैथ्स हो जाएगा, सौ घंटे में एसएसटी हो जाएगा, ठीक है। अब तुमको पढ़ना कैसे है? बच्चे बोलेंगे भैया क्या मैं एक दिन में एक ही सब्जेक्ट करूं? मैं कहूंगा मेरा सजेशन है एक ही करना। आज मैथ्स कर लिया, फिर क्या कहते हैं साइंस कर लिया, फिर एसएसटी कर लिया, क्योंकि जब तुम एक चैप्टर को ब्रेक कर करके पढ़ते हो तो फ्लो खराब हो जाता है, ठीक है। बहुत सारे टीचर्स कहते हैं, बहुत सारे यूट्यूबर्स कहते हैं कि हाँ भाई तुम लोग ना सबसे आसान वाला चैप्टर शुरू कर दो। साइंस में एक सीक्वेंस नाम की चीज होती है, अगर Physics के चैप्टर करोगे तो वहां पे सबसे पहले एक फर्स्ट चैप्टर में आपको कुछ प्रॉपर्टीज बता रखी होंगी जो नेक्स्ट चैप्टर में भी यूज होती हैं। तो अगर पहली बारी बीच का कोई चैप्टर उठा के पढ़ लोगे तो काम नहीं बनेगा, ये बात ध्यान रखना है, ठीक है। सो हर चीज को सीक्वेंस से करना पड़ेगा, स्टार्टिंग टू एंड। ये नहीं कि पहले ही जाके आवर एनवायरनमेंट पढ़ लिए, हाउ do organism reproduce पढ़ लिए, उसके अंदर फिर बेसिक लाइफ प्रोसेस की बात होगी, कुछ समझ नहीं आएगा। रेस्पिरेशन क्या होता है, ब्रीदिंग क्या होता है, डाइजेशन क्या होता है, समझ नहीं आएगा। सीक्वेंस से पढ़ना, आठ घंटे बहुत टाइम होता है, आराम आराम से भी पढ़ोगे तो हो जाएगा। सुबह एक घंटा, शाम को दिन में एक घंटा, शाम को दो घंटे, खत्म। बहुत छोटा डिमांड कर रहा हूं मैं, और ये डिमांड तुम लोगों को पहुंचा देगा अस्सी परसेंट टू नब्बे परसेंट के आसपास। वन चैप्टर एट आवर्स, एक दिन में चार घंटे, दूसरे दिन में चार घंटे। आप ऐसे कर सकते हैं कि मैथ, साइंस, ठीक है, एसएसटी चार चार घंटे में कर सकते हो, कि एक दिन में चैप्टर फिनिश कर दिया, फिर उसके बाद एनसीईआरटी और एग्जाम्पलर फोकस कर लिए, या दो दिन साइंस, दो दिन मैथ्स, दो दिन एसएसटी, ऐसा भी कर सकते हो। एसएसटी के कुछ चैप्टर्स छोटे हैं, हो सकता है चार घंटे में दो हो जाएं, ठीक है, बट एनसीईआरटी वगैरह प्रैक्टिस करते रहो। ये बेसिक प्लान है, अभी आगे की बात मैं नहीं कर रहा। अगर जिस बच्चे ने कुछ भी पढ़ाई नहीं करी है, इतना कर लेगा तो काम बन जाएगा। अब उन बच्चों की बात करते हैं जो आधे अधूरे हैं, मतलब उनका फिफ्टी परसेंट के आसपास सिलेबस कंप्लीट हो चुका है, एंड उनको अब चाहिए कि भाई ठीक है, मतलब देख लो मैंने बहुत ज्यादा मेहनत करी है यार, तुमको दिख रहा है, ठीक है, मैंने पूरा एग्जैक्ट प्लान बनाया है, हर तरीके के स्टूडेंट्स का, बच्चों से बात करी थी कि क्या क्या चाहिए क्या क्या नहीं चाहिए, सो मैंने सारे प्लान्स बनाए हैं। अब वो बच्चे हैं, ठीक है, जिनका बेसिकली क्या है कि जिनका फिफ्टी परसेंट सिलेबस कंप्लीट हो चुका है, तो उनको दिन के चार घंटे देने की क्या जरूरत है, नहीं है। आप दिन के एक दिन में तीन घंटे दे दो, एक दिन में दो घंटे दे दो, ठीक है, सिंपल से सीन है। आप लोग तीन घंटे में जो चैप्टर आपको आता है, मान लो फिफ्टी परसेंट सिलेबस आप लोगों का कंप्लीटेड है, फिफ्टी परसेंट आप लोगों ने पढ़ लिया है, सो चैप्टर जो आता है उसका रिवीजन कर लो, ठीक है, उसका बढ़िया तरीके से रिवीजन करो, एनसीईआरटी करो, ओके, और एग्जाम्पलर करो। और ये बात मैं लिख के दे रहा हूं, तुम लोग कहते हो कि भैया सैंपल पेपर करना है, ये करना है, हाँ मैं करने का टाइम बता दूंगा, बट एनसीईआरटी से और एग्जाम्पलर से कभी बाहर पेपर आता ही नहीं है। और एग्जाम टाइम में एक मैराथन करवाऊंगा Biology का, उसके बाहर एक क्वेश्चन आ जाए तो उसी दिन से हम पढ़ाना छोड़ देंगे। पिछले साल मैंने एक मैराथन करवाया था टेंथ क्लास के बच्चों को, सारा का सारा पेपर उस मैराथन से आया था, चार घंटे का मैराथन था, ठीक है। सो तीन घंटे एक दिन दे दिए, एक दिन दो घंटे दे दिए। शिद्दत है तो आप इसको दो घंटे और तीस मिनट और दे सकते हैं, आपकी मर्जी है। आप यहां पे कर सकते हैं क्या, आंसर राइटिंग की प्रैक्टिस, ठीक है। आंसर राइटिंग में बहुत बच्चों को दिक्कत होती है, आंसर राइटिंग कैसे करें कैसे नहीं करें। तो पहले एक बारी आंसर देख करके लिखने की कोशिश करो, फिर खुद से आंसर लिखने की कोशिश करो, एक दो बारी लिखोगे काम बन जाएगा। ये तो तुम्हारा बेसिक रूटीन हो गया। किसके लिए? जो चैप्टर्स तुम लोगों को आते हैं, जो चैप्टर्स तुम लोगों ने पढ़ लिए हैं, ठीक है। अब उसके बाद भैया जो चैप्टर्स नहीं आते उसके बाद तुम्हें सेम प्रीवियस जो मैंने शेड्यूल बताया था, ठीक है, जो प्रीवियस शेड्यूल बताया था किसके लिए, बेफिक्रे वाले जो बच्चे थे, ठीक है, जो आप जो भी कह लो, उनके लिए जो मैंने शेड्यूल बताया कि यहाँ पे तुम लोगों को चार घंटे देने पड़ेंगे, जिसमें तुम चार घंटे में एक दिन चैप्टर कवर करोगे या पांच घंटे में दो दिन में कर लोगे, और बाकी क्या कहते हैं तुम लोगों को क्या करना पड़ेगा, एनसीईआरटी और एक्सरसाइज वगैरह, ठीक है। सो ये हमारा शेड्यूल हो गया आधे अधूरों के लिए, जो फिफ्टी परसेंट सिलेबस कवर करके बैठे हैं उनको टाइम और भी कम लगेगा। हो सकता है कि उनको तीन सौ की जगह ढाई सौ घंटे में या टू ट्वेंटी फाइव आवर्स के अंदर उनका पूरा सिलेबस कंप्लीट हो जाए। जो एक्स्ट्रा टाइम बच रहा है उसमें क्या करना है मैं बताऊंगा, अभी खत्म नहीं हुआ है अभी। तो जिन लोगों का ये नहीं है कि पता चला बेफिक्रे वाले जो बच्चे हमारे, उन्होंने देखा हाँ मेरा खत्म अब मैं जा रहा हूं, अभी नहीं खत्म हुआ है। दूसरा फोकस्ड, जिन बच्चों ने सब कुछ पढ़ लिया है, अब सब कुछ पढ़ लिया है तो जाहिर सी बात है कि आप लोगों को इतना टाइम देने की जरूरत नहीं है। आप अगर दिन में दो घंटे पढ़ते हैं तो आपका काम बन सकता है, दिन के दो घंटे दो, ठीक है। आप एक दिन क्या कहते हैं रिवीजन कर लो, एक दिन आप रिवीजन कर लीजिए, या एक चैप्टर को आप आठ की जगह चार घंटे दे सकते हैं। अगर मैं एक चैप्टर की बात करूं तो यहां पे आप लोग आठ की जगह, ठीक है, चार घंटे दे सकते हो या पांच घंटे दे सकते हो, जिसमें आप रिवीजन करोगे, जिसमें आप भी एनसीईआरटी करोगे, ठीक है, आप भी एग्जाम्पलर। सबसे पहले मैं एनसीईआरटी और एग्जाम्पलर क्यों लिख रहा हूं, क्योंकि पेपर यहीं से बनता है और कहीं से पेपर बनता ही नहीं है। फिर आप भी आंसर राइटिंग की प्रैक्टिस करोगे और आपके पास लिबर्टी है कि आप सैंपल पेपर अभी से सॉल्व करना शुरू कर सकते हैं, सैंपल पेपर सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है, ये भी आप लोग कर सकते हैं। ओके, ये हमारा हो गया उन बच्चों के लिए जो फोकस्ड है। अब इनके पास, क्योंकि इन लोगों ने सब कुछ पहले से पढ़ रखा है, I know they are students जिन्होंने eighty percent, ninety percent syllabus complete कर लिया है। मेरे को बच्चे बोलते हैं कि भैया हमने टेंथ का पूरा पढ़ लिया है, अब क्या करें। सो उन बच्चों के लिए जिन्होंने पूरा का पूरा कंप्लीट कर लिया, यू गॉट टू थ्री मंथ्स, रोज के दो दो घंटे दो, ठीक है, आराम से हो जाएगा। टीचर्स आके बोलते हैं कि आप रोज के दो घंटे पढ़िए आपका पूरा नाइंटी परसेंट आ जाएगा। अरे मजाक है क्या भाई, जब बच्चे अलग-अलग तरीके के हैं तो सब सेम टाइम टेबल कैसे फॉलो कर सकते हैं? नहीं फॉलो कर सकते हैं, ठीक है। तो अलग-अलग सबके लिए हमें रूटीन बनाना पड़ेगा। ये हो गया हमारा उन बच्चों के लिए जो फोकस्ड है, इन्होंने अच्छे तरीके से तैयारी कर ली है। अच्छा, अब जब अगर आप आंसर राइटिंग कर रहे हैं तो उसके साथ डायग्राम्स पे भी फोकस करिए, डायग्राम्स के ऊपर भी फोकस करिए, ठीक है। अब वो बच्चे बोलेंगे भैया हम क्यों नहीं आंसर राइटिंग प्रैक्टिस करें, जो बच्चे हमारे बेफिक्र थे, जिन्होंने कुछ भी नहीं पढ़ा था, तो आपको अभी क्यों नहीं पढ़ना है, क्योंकि अब हमारे पास बचा है फेब्रुअरी, ठीक है। फेब्रुअरी में हम क्या करेंगे, जिन लोगों ने या जिन बच्चों के सैंपल पेपर नहीं हुए हैं, जिनके हो भी गए हैं, अब यहां पे आप लोगों के सैंपल पेपर जो हैं आएंगे, ठीक है। यहां पे आप लोग सैंपल पेपर्स की प्रैक्टिस कर सकते हैं, ओके। यहां पे आप लोग आंसर राइटिंग की प्रैक्टिस कर सकते हैं। मैं फेब्रुअरी का क्यों कह रहा हूं, क्योंकि फेब्रुअरी जो होगा, ठीक है, अगर आप learn and fun के साथ जुड़े रहे तो यहां पे बहुत सारे मैराथन्स होने वाले हैं, ठीक है। फेब्रुअरी के अंदर हम बहुत सारे मैराथन्स करवाएंगे, साथ ही साथ हम लोग यहाँ पे पूरे के पूरे सैंपल पर डिस्कशन भी करवाएंगे, तो ये आप लोगों का हमारे साथ ही हो जाएगा, ठीक है, ये डिस्कशन वगैरह हमारे साथ ही हो जाएगा। तो इसलिए मैं कह रहा हूं कि जिन बच्चों को अभी कुछ भी नहीं आता वो सैंपल पेपर को उंगली मत करना, ठीक है। जितना भी शिद्दत है, जितना दिल में है, वही सारी चीजें कवर करनी है। अब ये वाला पेपर भी हमारा खत्म हो गया। अब प्रॉब्लम आती है बहुत सारी, ठीक है। प्रॉब्लम्स क्या है, पहली बात तो how to make notes, ये प्रॉब्लम आएगी। डिस्ट्रैक्शन को कैसे अवॉइड करें, ये प्रॉब्लम आएगी। हाउ टू बी फोकस्ड, भैया हमारा फोकस जो है हिल जाता है, ये हो जाता है, वो हो जाता है। And how to avoid mobile phones and social media, भैया इसको कैसे दूर करें। अब अगर मैं तुम लोगों को बोलूंगा कि नोट्स के लिए क्या कहते हैं, यहाँ का कोर्स लो, मेरे को नहीं बोलना, तुम कहोगे प्रमोशन कर रहे हैं। दुनिया में गूगल भर, गूगल के ऊपर दुनिया भर के नोट्स अवेलेबल हैं, ठीक है। एनसीईआरटी रीड करो, कहीं से नोट्स डाउनलोड करो और सारे चैप्टर के नोट्स ले लो। कोई बहुत बड़ी, बहुत बड़ी तोप चीज नहीं है नोट्स बनाना, ठीक है। लोगों ने बना बना के डाल रखे हैं, फ्री में डाल रखे हैं, हमारे कोर्सेज में भी है, बट मैं प्रमोशन यहाँ पे करने नहीं आया हूं, मैं तुम्हारी भलाई के लिए आया हूं इस सेशन के अंदर। मैंने कहा था this is not a video, this is a message जो मेरे को डिलीवर करना है। सो, कहीं से भी एक दिन के अंदर सारे के सारे नोट्स जो हैं आराम से बैठ करके डाउनलोड कर लो, खत्म, ठीक है। Physics, Chemistry, Maths, Maths में तो क्या ही होते हैं, फॉर्मुलाज होते हैं। Physics, Chemistry, बायो, सबके नोट्स पढ़ने के बाद एक साथ डाउनलोड कर लो, उससे रिवीजन कर लो। नोट्स का प्रॉब्लम ही नहीं है। मुझे नहीं पता कि बच्चों ने नोट्स का इतना बड़ा प्रॉब्लम क्यों बना रखा है। They are like कि भैया नोट्स कैसे बनाए, नोट्स दे दो या ये कर दो। अरे अवेलेबल है हर जगह भाई नोट्स, बहुत छोटी चीज है, ठीक है। अब how to avoid distraction, focus and mobile phones, ये सारी चीजों का एक ही प्रॉब्लम है, that there should be some inspiration, ठीक है, कि आप लोगों के पास कुछ इंस्पिरेशन होना चाहिए। और वो क्या इंस्पिरेशन होना चाहिए, ठीक है, क्योंकि ये यार ऐसा नहीं कि तुम लोगों के साथ हो रहा है, मैं भी स्टूडेंट था, मैंने भी अपने टाइम पे क्या कहते हैं फोन चलाया। हाँ, जिस टाइम पे हम स्टूडेंट थे हमारे टाइम पे इतना मतलब डेटा वगैरह कुछ खास नहीं था, तो बट कम चलाते थे, बट चलाया है। और फोन नहीं चलाया तो दोस्तों ने कहीं बुला लिया, किसी और चीज के लिए बुला लिया, कहीं बाहर चले गए। कैसे अवॉइड करें उस डिस्ट्रैक्शन को?
एक सिंपल सी चीज जो होती थी जो मैं करता था एंड मुझे लगता है कि आप लोगों को हेल्प करेगी, एक बारी अपने पापा के पास जाना, ठीक है, उनसे पूछना कि पापा आज आपने कितने देर तक काम किया है। वो आपको बोलेंगे कि हाँ भाई मैंने 10-12 घंटे काम किया है। उनसे पूछना कि पापा आप थकते नहीं हैं? वो बोलेंगे हाँ थकते हैं, लेकिन still the man is working, मतलब अप्रॉक्सीमेटली 365 डेज। किसके लिए? तुम लोगों के लिए। उस बंदे की मेहनत तुम्हारे लिए इंस्पिरेशन है। दुनिया में मेरे को लगता है कि जितना बड़ा इंस्पिरेशन एक मॉम और डैड हो सकते हैं कोई नहीं हो सकता, एक टीचर भी नहीं हो सकता। बीइंग अ टीचर मैं ये कह रहा हूं कि एक टीचर भी नहीं हो सकता है। अपनी मम्मी से पूछना जो पूरे दिन घर का क्या कहते हैं ध्यान रखती हैं, तुम्हारा ध्यान रखती हैं, एंड अगर मम्मी वर्किंग है तो वो जॉब पे जा रही हैं, किसके लिए जा रही हैं। जब तुम फोन चलाओ एक बारी अपनी माँ की आंख में क्या कहते हैं जरा आंख डाल के देख लेना, या पापा से नजरें मिला लेना जब वो घर पे आए, ठीक है। और अगर जिस दिन तुमने बिल्कुल सुकून से नजरें मिला ली ना, इतना फोन चलाने के बाद भी, इतना टाइम वेस्ट करने के बाद भी, स्कूल की फीस तुम लोगों को शायद नहीं पता कि कितनी बढ़ गई है, कितने खर्चे हैं, और अगर तुम नजरें मिला पा रहे हो इतना सब कुछ टाइम वेस्ट करने के बाद भी, तो फिर तो तुम पूरे बेशरम हो गए हो। या जिस दिन तुम अगर सुकून से नजरें मिला पाओगे कि हाँ यार आज मैंने 4 घंटे 5 घंटे पढ़ाई करी है और मैं अपने माँ बाप के साथ बैठ सकता हूँ, मैं उनसे नजरें मिला सकता हूँ कि मैंने उनकी जो मेहनत है उसको वेस्ट नहीं करने दिया। क्योंकि अगर तुम पढ़ाई नहीं कर रहे हो तो तुम अपना तो फ्यूचर खराब कर ही रहे हो और साथ ही साथ दो लोगों की और मेहनत वेस्ट कर रहे हो, ठीक है। और मुझे लगता है कि उन दोनों लोगों से बड़ा कोई भी नहीं है, भगवान भी नहीं है। सो एक सिंपल सा इंस्पिरेशन, मोटिवेशन कुछ नहीं देना आया हूं मैं यहाँ पे, एक सिंपल सा इंस्पिरेशन पॉइंट देने आया हूं कि जब तुम्हें फील हो कि यार कैसे होगा, कैसे होगा, सो अपने माँ बाप के पास जाकर के बैठना, उनसे एक बारी बात करना और उनसे कहना, ठीक है। उनको एक बारी बोलोगे भी ना कि हाँ मैं पापा पढ़ाई करना शुरू करूंगा, दे will be like कि हाँ आप पढ़िए, ठीक है। तो दे यूज टू बी, मतलब दे आर सपोर्टिव, कोशिश करनी है। और दूसरी बात, मैं ये नहीं कह रहा कि इस टाइम टेबल को जाते ही आज जाओगे 4 घंटे बैठ जाओगे, नहीं, ये नहीं करना है। शुरुआत करो, क्योंकि मैंने पहले ही थोड़ा टाइम कम कर दिया है, 300 घंटे कर दिए, हमारे पास टाइम है एक्स्ट्रा, 3-4 दिन एक्स्ट्रा है। अभी से शुरुआत करो, तुम पहले दिन 2 घंटे बैठो, 1 घंटा सुबह 1 घंटे शाम, तीसरे दिन 3 घंटे बैठो, 1.5 घंटा सुबह 1.5 घंटे शाम, फिर उसको 4 घंटे कर दो। हर चीज की आदत डालनी पड़ती है, तो सीक्वेंस में चलना, ऐसा नहीं कि बर्बाद कर लेना खुद को, ठीक है। सो ये सारी बातें, ये सारे प्लान्स थे। एंड एक इस वीडियो को खत्म करने के साथ साथ एक छोटी सी मैं तुम लोगों के लिए मोटिवेशनल शायरी भी ले ही आया हूं, तो वो भी मैं सुनाई देता हूं, ठीक है। I hope this will help and this video will help. अगर आप लोगों को ये वीडियो सही लग रहा है, अगर आप लोगों को लग रहा है कि नहीं एक ये प्रॉपर वीडियो है, वीडियो भी क्या एक प्रॉपर मैसेज है हर एक स्टूडेंट के लिए, ठीक है, तो आप इसको प्लीज शेयर करिए आगे। एंड बाकी और कुछ कहना नहीं है, क्योंकि मैं चाहता हूं कि हर एक स्टूडेंट जो है वो इस प्लान को फॉलो करे और अपने गोल तक पहुंचे। दैट्स इट। ये सिंगल मोटिव है इस वीडियो का, कुछ भी नहीं और। ओके, तो अब हम एक शायरी अच्छी सी लिख करके लेके आए थे आप लोगों के लिए, आपको शायरी भी समझा देते हैं। एंड यहाँ पे हमारे 4-5 पेज की मेहनत जो है आप लोगों के सामने पहुंच गई है। तो शायरी में हमने कुछ यूं बोला है कि <clears throat> जिंदगी छोटी है मगर, जिंदगी छोटी है मगर सपने मेरे बहुत बड़े हैं।
जाना बहुत दूर है मगर ये रास्ते भी बहुत बड़े हैं। जिंदगी छोटी है मगर सपने मेरे बहुत बड़े हैं। जाना बहुत दूर है मगर ये रास्ते भी बहुत बड़े हैं। थक कर हार नहीं मानूंगा, थक कर हार नहीं मानूंगा, क्योंकि मेरे इरादे इस दुनिया से भी बड़े हैं। तो अपने इरादों को उतना बड़ा कर लो ना कि तुम्हें कोई रोक ना सके, कोई छोटा मोटा डिस्ट्रैक्शन खत्म ना कर सके। मोबाइल फोन यूज कर रहे हो, दिन में एक घंटा करते हो, उसको 45 मिनट करो, 40 मिनट करो, हटा दो। दो महीने की बात है ना, उसके बाद चला लेना ना, छुट्टियां तो पड़ जाएंगी एग्जाम के बाद, चला लेना। ओके, सो आई होप आपको ये वीडियो पूरा का पूरा एकदम समझ में आ चुका है और किसी को कोई परेशानी नहीं है। जो छोटे मोटे डाउट्स हैं, how to write answers and all, ये सारी वीडियोस भी आप लोगों को मिलती रहेंगी। मंडे से लाइव क्लासेस चैनल पे शुरू हो रही हैं, तो उनसे भी हेल्प लेते रहना, उनसे भी पढ़ते रहना। एंड इसी के साथ हमारा जो वीडियो है आज का पूरा का पूरा होता है फिनिश। सो, मिलते हैं आपको नेक्स्ट सेशन में और करते हैं बढ़िया से पढ़ाई।